आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, पुष्प के कौन से चक्र लैंगिक जनन में भाग लेते हैं? तो दोस्तों, हमें प्रश्न में पूछा गया है कि पुष्प के ऐसे कौन से चक्र या भाग होते हैं जो कि लैंगिक जनन में भाग लेते हैं। तो दोस्तों, सर्वप्रथम हम देखेंगे पुष्प में चार प्रकार के चक्र होते हैं या चार भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? चार भाग होते हैं। तो दोस्तों, हम चित्र की सहायता से समझते हैं कि यह जो हरे पत्तीनुमा एक संरचना होती है, इसे हम पहला भाग या बाह दल के नाम से जानेंगे। किस नाम से? बाह दल। ठीक है, तो दोस्तों हम मान लेते हैं कि यह एक पहला भाग होता है तथा दूसरा भाग हम मानते हैं कि यह दल, जिसे हम दलपुंज के नाम से भी जानते हैं। क्या कहते हैं? दलपुंज, जो कि दूसरा भाग होता है और यह इसे हम रंगदार पत्ती के नाम से भी जानते हैं, जो कि रंगीली होती है, कलरफुल होती हैं। इसके अतिरिक्त अगर हम तीसरा भाग देखें तो वह होता है नर जनन अंग के अंतर्गत आता है, वह होता है पुंकेसर। क्या होता है? पुंकेसर, जिसे हम पुमंग के नाम से भी जानते हैं। यह तीसरा भाग तथा चौथा भाग हम देखते हैं मादा जनन अंग के अंतर्गत आता है, जिसे हम स्त्री केसर या जायांग के नाम से भी जानते हैं। क्या कहते हैं? जायांग। तो इस प्रकार से हमने देखा कि पुष्प के चार भाग होते हैं, यानी कि चार चक्र होते हैं, और इन्हीं चार भागों और चक्र को पूरा पुष्प चक्र के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? पुष्प चक्र के नाम से। तो हमें यह बताना है कि कौन सा भाग जो होता है, कौन सा चक्र जो होता है, वह लैंगिक जनन की क्रिया में भाग लेता है। तो सर्वप्रथम हम देखेंगे कि इसमें दो प्रकार के भाग जनन अंग में भाग लेते हैं। सर्वप्रथम पहला तो होता है नर जनन अंग, नर जनन अंग या नर जनन चक्र के अंतर्गत जो भी अंग आते हैं, ठीक है। उसके बाद होता है मादा जनन अंग भाग लेते हैं। तो दोस्तों, जिस प्रकार के हमने देखा नर जनन अंग के अंतर्गत क्या आते हैं, नर जनन अंग के अंतर्गत हम यहाँ पर चित्र में प्रदर्शित हैं, यह देखते हैं कि परागकोश और पुतंतु, यह जो ऊपरी भाग होता है, इस ऊपरी भाग को हम परागकोश के नाम से जानते हैं, जो और इससे जो डंडी निकलती है, डंडी नुमा संरचना होती है, उसे हम तंतु या पुतंतु के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, नर जनन अंग जो होता है वह पुंकेसर या पुमंग होता है। क्या होता है? पुंकेसर या पुमंग। और यह पुंकेसर और पुमंग जो होता है दो भागों से मिलकर बना होता है, पराग कोश तथा इसके अतिरिक्त जिस प्रकार के हमने देखा पुतंतु या तंतु जिसे हम कहते हैं।
ठीक है, तो इन दोनों से मिलकर यह नर जनन अंग बनता है। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें मादा जनन अंग में, तो यह तीन भागों से मिलकर बना होता है। यह जो ऊपर फूला हुआ भाग दिख रहा है यह वर्तिकाग्र, और इसकी जो नलिका है यह वर्तिका नली, तथा यह जो गुब्बारे सरी का फूला हुआ भाग होता है, जो कि सबसे ज्यादा फूला हुआ भाग होता है, इसे हम अंडाशय के नाम से जानते हैं। तो यह तीनों भाग मिलकर मादा जनन अंग यानी कि जायांग का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? जायांग बनाते हैं। तो जायांग किस किस से बनता है? हम देखते हैं कि वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र तथा इसके अंतर्गत और होते हैं भाग वर्तिका नली, या जिसे हम वर्तिका नाम से भी जानते हैं, वर्तिका नली, तथा इसके अतिरिक्त एक और भाग होता है, वह होता है अंडाशय। तो हम देखते हैं कि इसमें क्या होता है कि जो परागकोश होता है उस इस परागकोश से परागकण निकलते हैं बाहर। क्या निकलते हैं? पराग कण या पराग के कण बाहर निकलते हैं और हवा के माध्यम से यह यहाँ से कर यहाँ पर आ जाते हैं, यानी कि वर्तिकाग्र में चले जाते हैं और वर्तिकाग्र की नली की सहायता से यह अंडाशय में आ जाता है। इस प्रकार से निषेचन की क्रिया होती है, इस प्रकार से लैंगिक जनन होता है। दोस्तों, हमें प्रश्न में पूछा गया था कि पुष्प के कौन से चक्र लैंगिक जनन में भाग लेते हैं? तो दोस्तों दो चक्र लैंगिक जनन में भाग लेते हैं, जिसमें पहला होता है पुमंग या जिसे हम पुंकेसर के नाम से जानते हैं, तथा दूसरा होता है जायांग भाग। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह उत्तर जरूर समझ में आया होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।